आज की सच्ची कहानी सुनकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कहानी है, असम का एक सबसे बड़ा नगर है, इसे हम गुवाहाटी के नाम से जानते हैं। दरअसल कहानी शुरू होती है पश्चिम बंगाल के कोलकाता से बात कर रहा हूं। सितंबर 2023 की एक व्यक्ति जो कि महाराष्ट्र की पुणे शहर का रहने वाला होता है, जिस व्यक्ति का नाम है संदीप सुरेश कामले, इसकी उम्र लगभग 42 साल के आसपास होती है, जो कि कारों का डीलर होता है। वह व्यक्ति पुणे में शास्त्री नगर का निवासी होता है। एक बार ऑफिस से टूर पर वह कोलकाता गया था। कोलकाता में घूमने के बाद इधर उधर वापस वो आता है। वो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर वहीं पर पास में एक होटल होता है, 5 स्टार होटल। उस 5 स्टार होटल में रुक जाता है। वहां रुकने के बाद जो भी उसकी ज़रूरतें होती हैं, एक होटल में किसी भी मुसाफिर के लिए वह रुकता है, बातचीत करता है। वहां की जो सुख सुविधा थी उस सुख सुविधाओं से उसे बहुत अच्छा लगता है, खासकर अच्छा लगता है। वहां पर एक लड़की से मिला जुलना, एक लड़की होती, इसका नाम होता है अंजलि शो, जो कि पश्चिम बंगाल के जिला हावड़ा के एक इलाका होता है घोस्टलैंड हरी श्रीकेश, वहां के रहने वाली होती है। उससे बातचीत करता है। जब नाम पूछा जाता है तो लड़की अपना नाम बताती है अंजलि शो। दरअसल अंजलि शो की उम्र होती है 22 साल। जो कारोबारी होता है, जो करोड़पति बिजनेसमैन होता है, उसकी उम्र होती है 42 साल। ठीक 20 साल छोटी लड़की और 20 साल छोटी लड़की पर दिल जाता है। उससे कहता है कि तुम मुझे इतनी अच्छी लगी बहुत ज्यादा, मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूं। जैसे दोस्ती की बात आती हो लड़की मुस्कुराती है और वह विरोध नहीं करती, क्योंकि अमूमन होटल में इस तरह से लोग तारीफ करते हैं काम की, और अंजलि जब इसकी काम की तारीफ हो रही थी तो वह खुश हो जाती है। कुछ दिन बीत जाते हैं, उसके बाद फिर से ऑफिशियल टूर पर कलकत्ता जाना था इस संदीप सुरेश कामले को, जो कि कारों का डीलर होता है। पैसे की कोई कमी नहीं थी, वह करोड़पति आदमी होता है। उस लड़की से फिर दोबारा मुलाकात होती है तो दोबारा मुलाकात करने के बाद कहता है कि देखो, मैं तुमसे दोबारा मिलने के लिए आ गया हूं। जब इस तरह की बातचीत करता है तो थोड़ा नजदीक आ जाते हैं। अभी तक वह इस होटल में रुके थे, लेकिन वह कहता है कि अगर तुम्हें कोई ऐतराज ना हो तो हम कोलकाता के किसी दूसरे होटल में चलें। लड़की तैयार हो जाती है। 20 साल छोटी लड़की जब तैयार हो जाती है वह होटल में जाती है। होटल जाने के बाद दोनों की नज़दीकी बढ़ जाती है, यानी कि दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ जाते हैं कि अब उनके बीच में कपड़े भी नहीं थे, बिना कपड़ों के एक दूसरे के पास हो जाते हैं।
उस व्यक्ति को बहुत अच्छा लगा उसके पास और तभी उसने कहा कि अगर वह ऐतराज ना हो तो क्या हम इन पलों को अपने कमरे में कैद कर ले। लड़की ने हालांकि विरोध किया, लेकिन जो बिजनेसमैन था उसने अपने रसों के दम पर, उसने अपने पैसे के दम पर आखिरकार उस लड़की को मना ही लिया और उसकी जो अंतरंग तस्वीरें थी, अंतरंग वीडियो थी, अपने मोबाइल में उसने उनको कैद कर लिया। अब तो बस मिलने जुलने का सिलसिला शुरू हो जाता है। उस लड़की को कुछ दिन के बाद पुणे बुलाया जाता है और पुणे बुलाने के बाद वही सिलसिला जो नंगी तस्वीरें खींचने का होता था, वह कारोबारी उसके फोटो खींच लिया करता था। फोटो खींचने के बाद उसके करीब आ जाता है बहुत ज्यादा। अब यह 2-3 महीने लगातार इनका सिलसिला चलता रहा। कभी भी कहीं भी किसी भी होटल में मिलना, कभी कोलकाता में तो कभी पुणे में, कभी कोलकाता में, इस तरह से लगातार चलता रहा। और वह जब भी मौका मिलता था तब उसकी तस्वीर खींचने से वह पीछे नहीं हटता था, उसका वीडियो बनाने से भी पीछे नहीं हटता था और लड़की लगातार दलदल में धंसती चली जा रही थी। शुरुआत उसकी नानकुर से हुई और बात पहले वाली बात को ही आधार बनाकर उसके साथ वह इस तरह से अंतरंग इसकी तस्वीर लेना शुरू कर दिया। लेकिन वह लड़की नहीं जानती थी कि जिससे बात करती है वह शादीशुदा है और 13 साल की लड़की का बाप भी है। और एक दिन तो हद हो जाती है जब उस कारोबारी ने कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। लड़की ने कहा कि तुम तो खुद शादीशुदा हो, 13 साल की तुम्हारी लड़की है, तो यह कैसे मुमकिन होगा। लड़की पहले से ही किसी और को प्यार करती थी। जिस व्यक्ति से वह प्यार करती थी उससे जाकर पूरी कहानी बताएं कि मैं बहुत बुरी तरह से फंस चुकी हूं। दरअसल वो लड़का भी हालांकि रहने वाला तो उत्तर प्रदेश का होता है, लेकिन फिलहाल वह जिला हावड़ा के हरि सिंह श्रीकेश जो हावड़ा जिले में लगता है वही का रहने वाला होता है। झालुकबारी में उसका नाम होता है विकास शो। विकास शो और अंजलि शो एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करते थे, लेकिन अंजलि ने अपनी प्रेमी को धोखा देते हुए कारोबारी के साथ न केवल नजदीक पहुंच जाती है बल्कि उसके साथ वह शारीरिक संबंधी बनाती है और वह सब वीडियो फोटोग्राफ्स उसके कैद हो चुके थे। लेकिन इस बीच में उसने कहा मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। इसने शादी के लिए मना किया तो अंजलि के परिवार वालों का नंबर भी उस कारोबारी के पास होता है। कुछ तस्वीर कुछ वीडियो निकाल कर वो उनके परिवार वालों को भेज देता है और जैसे ही लड़की के परिवार वालों को यह तस्वीर मिलती है तो उनके पैरों में जमीन खिसक जाती है। अब इस लड़की के कैरेक्टर को लेकर घर में परिवार में तरह तरह की बातें हो रही थी। लड़की काफी रोती है, गिड़गिड़ाती है। उस कारोबारी के सामने कहती है कि तुम्हें मेरी जिंदगी को बद से बदर कर दिया है, तुम्हारे पास जो यह फोटोग्राफ्स है, तुम्हारे पास वीडियो है, इसे डिलीट कर दो, मुझे बेवजह बदनाम करने की कोशिश मत करो। पर होती है, गिड़गिड़ाती है।
लेकिन कारोबारी कहता है कि शादी तो करने ही पड़ेगी, जिंदगी मेरे साथ ही बीतानी पड़ेगी, मैं तुम्हें हर तरह की सुख सुविधा दूंगा। इस तरह के उसने लालच देना शुरू कर दिया। लड़की मना करती थी, कारोबारी बार बार जिद करता था। आखिरकार उसने अपने प्रेमी से पूरी कहानी बयां की। प्रेमी ने कहा कि ठीक है, कुछ ऐसा करते हैं जिससे कहिए जो फोटो है, जो वीडियो है, वह हमेशा के लिए खत्म हो जाए। उसके लिए उन्होंने प्लानिंग किया। प्लानिंग करने के बाद असम का जो सबसे बड़ा नगर है जिसका नाम है गुवाहाटी, उस गुवाहाटी को चयनित किया गया और चयन करने के बाद कहा कि वहां का जो 5 स्टार होटल है, जिस 5 स्टार होटल के नाम है रेडिसन रेडिएशन ब्लू होटल, एक काम करते हैं वहां पर उसको बुलाओ, यानी कि 4 फरवरी 2024 को यह तय कर लेते हैं और उसमें कमरा नंबर 922 बुक कर लिया जाता है। लेकिन यह कारोबारी इस बात को बिल्कुल नहीं जानता था कि उस लड़की ने अपने प्रेमी को बुलवा लिया है और वह भी इसी होटल में निवास कर रहा है। शर्त यह लगी थी कि जब वहां पर हम होंगे दरवाजा मैं खोल दूंगी, अंदर आना है, दोनों मोबाइल चुराने हैं और चुराने के बाद वहां से चुपचाप निकल जाना है। अब मोबाइल इसके पास नहीं रहेंगे क्योंकि मोबाइल के अंदर ही पिक्चर और वीडियो बनी हुई है। यदि वह मोबाइल गायब हो जाएंगे तो मेरी जिंदगी का क्लेश हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। और जो ये मुझे बार बार ब्लैकमेल करके जो किसी ने कभी पुणे कभी कोलकाता इस तरह से बुलाता है, वह बात भी पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। 5 फरवरी 2024 की दोपहर लगभग 2:30 बजे के आसपास इस लड़की ने उस लड़के से कहा कि तुम आ जाओ, ये सही मौका है। अब जैसी वह लड़का उस कमरे के अंदर प्रवेश कर रहा था, वह शायद बाथरूम में नहा रहा था। इसी बीच में जब निकलता है तो उसने विकास शो को अपनी आंखों से देख लिया अपने मोबाइल उठाते हुए। अब जब मोबाइल उठाकर वह भागने की कोशिश कर रहा है विकास, तब संदीप कामले ने उसको पकड़ लिया और इसी पकड़ा पकड़ी के अंदर दोनों मोबाइल आपस में छीनने की कोशिश कर रहे हैं। कभी संदीप की मोबाइल छीन रहा है तो कभी विकास मोबाइल छीन रहा है और इसी खींचातानी के अंदर कुछ ऐसी चोटें इस संदीप कामले को लग जाती हैं जिसकी ना तो अंजलि ने कभी उम्मीद की थी और ना ही विकास ने कभी उम्मीद की थी। वह बहुत जोर से जमीन पर गिरता है और उसके सर में खून निकलना शुरू हो जाते हैं। वह लड़की वहां से कहती है कि यहां से निकलने में ही फायदा है। लड़का कहता है कि हां, तुम सही कह रही हो। तुरंत वह मोबाइल लेकर यहां से भागने की कोशिश कर रहे थे। जैसे जाते हैं उनका जाते जाते काम करते हैं कि इसकी हालत ज्यादा खराब ना हो जाए, इसलिए रिसेप्शन पर फोन करके डॉक्टर को बुलवाते हैं। हो सकता है इलाज हो ठीक हो जाएगा। वह नहीं जानते थे कि जिस व्यक्ति को उन्होंने धक्का दिया है, गिराया है, उसके सर से ज्यादा चोट लगी है, खून बह रहा है, मर भी सकता है। रिसेप्शन पर सूचना देने के बाद अपना सामान समेटे हैं और वहां से भाग जाते हैं। और जैसे भागते हैं तो उसके बाद फिर रिसेप्शन वाले यानी कि होटल वाले उस कमरे में पहुंचते हैं। वह व्यक्ति मर चुका था जब उसकी नस देखी जाती है। अब क्योंकि बात पूरी होटल पर न जाए, इसलिए तुरंत ही पुलिस को फोन किया। पुलिस मौके पर आती है।
पुलिस यह सोचने पर मजबूर हो जाती है कि आखिरकार यह मरने वाला व्यक्ति कौन है। बहुत सारे सवाल हैं। पुलिस ने इन सवालों के जवाब जानने की कोशिश की तो सबसे पहले सीसीटीवी कैमरे चेक किया और यह पता किया गया कि दूसरा जो फोन जो आया था यह सूचना देने के लिए कौन से कमरे से आया था। अब उस कमरे की भी तलाशी ली जाती है, साथ ही वह व्यक्ति तो वहां से जा ही चुके थे। कमरे के माध्यम से पता चलता है कि वह तो यहां से बहुत तेजी के साथ निकले हैं। अब यह लिस्ट देखी जाती है, यानी कि गेस्ट लिस्ट की कौन कौन गेस्ट आए थे, उनके फोन नंबर क्या है, उनका आधार के नंबर क्या है, इनका पता क्या है। जब उनके बारे में पता किया जाता है तो पता चलता है कि दोनों ही एक शहर के यानी कि पश्चिम बंगाल के पत्ते पर हो कोलकाता के पत्ते को रहने वाले थे। अब इससे पहले कि वह गेस्ट कैसे जाएंगे यह भी पुलिस के लिए सवाल था। पुलिस ने रेलवे स्टेशन पर, बस स्टॉप पर, साथ ही हवाई अड्डे पर वहां पर उन्होंने पुलिस ने अपनी चौकसी दिलाए। साथ ही यह पता करने की कोशिश की कि आखिरकार वह जो हवाई जहाज लैंडिंग में तो उड़ने वाला है गुवाहाटी से कोलकाता के लिए, तो यह किस वक्त जाएगा। उनके रात को 9:15 पर जाने वाला था और उस गुवाहाटी वाली फ्लाइट जो कि कोलकाता तक जा रही थी, तो पता चलता है कि अंजलि शो और विकास शो का नाम उसमें शामिल होता है। जैसे ही पुलिस को पता चलता है, पुलिस ने घेराबंदी शुरू कर दी और घेराबंदी करने के बाद यह 5 फरवरी 2024 की शाम लगभग 6:30 बजे के आसपास का वक्त था। तभी अजार एक इलाका लगता है। अजारा उस इलाके में पुलिस ने कि उस पोस्ट इलाके में यह प्रेमी और प्रेमिका दोनों पकड़े जाते हैं। पकड़ने के बाद पुलिस ने लेकर आती है, तब वह पूरी कहानी बताते हैं कि यह व्यक्ति न्यूड फोटो की वजह से लगातार ब्लैकमेल कर रहा था, उसके शारीरिक शोषण कर रहा था और शादी करने की लगातार दबाव बना रहा था। उनका मारने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन हादसा कुछ ऐसा हो जाता है कि इस व्यक्ति की मौत हो जाती है और यह घटनाक्रम पूरा सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है। पुलिस ने घटनाक्रम का खुलासा करते हुए दोनों आरोपियों गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद जेल भेज दिया। पुलिस ने कोशिश की है कि जो भी इसमें जांच करने के बाद सत्यता आएगी, चार्जशीट लगाकर जो भी पूरा मामला होगा उसके बाद कोर्ट भेजा जाएगा। कोर्ट ये तय करेगा कि आखिरकार इनको कितनी सजा मिलनी चाहिए, कितनी नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन वहां की जब पुलिस ने बुलाया किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद यह जरूर बताएं कि अंजलि शो को यदि उस कारोबार से दिक्कत थी तो पुलिस का सहारा लेना चाहिए था। हालांकि यह सब जानते हैं कि पुलिस जब किसी कोई शिकायत मिलती है तो शिकायत तो कितनी गंभीरता से लेती है, जब मामला बड़ा हो जाता है, दूर पड़ जाता है, कुछ हाईलाइट हो जाता है, तब पुलिस के कार्य प्रणाली कुछ अलग दिशा में चली जाती है। फिर पुलिस अपनी वैवाहिक करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाती है। दोस्तों, इस वीडियो से किसी को डराना या धमकाना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें, साथ ही Julm ki duniya चैनल को सब्सक्राइब करें रोज नई कहानी सुनने के लिए। धन्यवाद।